चित्रकला। अजंता की गुफा चित्रकला। अजंता की गुफाएँ महाराष्ट्र के पश्चिमी भाग में स्थित हैं और दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व से लेकर पांचवीं या छठवीं शताब्दी ईस्वी तक की हैं। यह माना जाता है कि इन गुफाओं की चित्रकला मुख्य रूप से प्रारंभिक गुप्तकाल की है। इन गुफाओं को घोड़े की नाल के आकार में कृत्रिम रूप से बनाया गया था। कुल मिलाकर उनतीस गुफाएँ बनाई गई थीं, जिनमें से अधिकांश विहार के मठ थे और पाँच स्तूप मंदिर थे। अंधेरी दीवारों पर चित्रकलाएँ, मूर्तिकला, बुद्ध की मूर्ति की नक्काशी और नाजुक रूप से बनाए गए भित्ति चित्र इन चित्रकलाओं की कुछ विशेषताएँ हैं। एलोरा में चट्टान तराश कर बनाई गई मूर्तियाँ। एलोरा भी अजंता की भांति मूर्तिकला और वास्तुकला के साथ विहार परिसर गुफा पैटर्न है। ये गुफाएँ लगभग 600 ईस्वी से 1000 ईस्वी से पहले की हैं। इन गुफाओं में चट्टान उत्कीर्णनों में हिंदू देवी देवताओं और पुराणों को चित्रित किया गया है। यहाँ के स्मारकों को राष्ट्रकूट वंश के दौरान बनाया गया माना जाता है और उनमें से अधिकतर का शाही परिवार और व्यापारियों द्वारा वित्त पोषण किया गया था। यहाँ 100 से अधिक कृत्रिम गुफाएँ बनाई गई थीं, जिनमें से अब 34 गुफाएँ जनता के लिए खुली हैं। गुफा भवनों और मूर्ति कला का पैटर्न। चूँकि अजंता की चित्रकला एलोरा से 600 साल पहले की है, हम गुफा निर्माण और वास्तुकला दोनों में स्पष्ट रूप से अलग-अलग शैलियों को देख सकते हैं। अजंता में बोधिसत्व की शैलियाँ कुछ विशिष्ट हैं, लेकिन एलोरा में हम गुजरात उत्कीर्णन पैटर्न और अन्य भारतीय वास्तुशिल्प शैलियों को एक दूसरे में विलीन रूप से देख सकते हैं। इसके अलावा एलोरा में कई भली भांति सुसज्जित और मूर्ति कला युक्त हिंदू मंदिर पाए जा सकते हैं।